हेलो फ्रेंट्स, होप यू वॉल आ गुज्ट फ्रेंट्स हम इंडियन्स का खाना बिना ताल चावल रोटी सबजी के इंकम्प्लेट है इन फेक्ट ये तो हमारे लंच और देनर दोनों में इंकल्यूद होती है एक प्रॉपर नूट्रिशन मील है लेकिन फ्रेंट्स, ये हमारे keto diet के लिए perfect नहीं है क्योंकि इसमें high amount में carbs include होता है और इसी reason से हम इंडियन्स के लिए keto diet करना थोड़ा difficult हो जाता है लेकिन फ्रेंट्स, आज हम इस वीडियो में यही discuss करेंगे कि ऐसे कौन से फूड आइटम से जो हमें किटो डाइट में अलाओ है और जो हमें अवाइट करने चाहिए सो स्टार्ट करते हैं हमें सबसे पहले वह वेजेटीबल स्टूस करनी हैं जिनमें काप्स क्वाइंटिटी कम होती है अगर करते हैं अगर हम फैट और और ऑईल की बात करें तो आप ओलिव गी बटर को कोकोनॉट एट और यूट और यूट गी बात करें तो नेक्स्ट हम बात करते हैं फिशिज की अगर हम फिशिज में देखे तो आप मोस्ली फैटी फिश यूज करें लाइट कैट फिश, सैलमन, टोना, ट्राउट, हैलिबट, शेल फिश की बात करें तो क्रैम्स, क्रैब, लॉबस्टर, स्क्विड, ऑस्टर, स्कैलब आप चूज क अगर हम लिक्विट की बात करें तो आप इसमें इसमें नो. अगर उसके साथ साथ जान प्रॉंस, कोफी ले अगर इसमें लिक्विट म currently Prism t, ऐभ भू करें और उसके साथ टायं उसके साथ नेसरी मन और तो आप ट्राय करें हार्ड लिकर चूज करने कि लाइक विस्की, वोटकारम, टकीला, तकीला, श्पाइस और हर्ब्स आप सभी टाइप की यूज कर सकते हैं अब हम बात करते हैं कि ऐसे कौन से फूड आइटम से जो किटो डाइट में अवाइट करने हैं वैसे हम इंगेंस का सबकुची बंदा है दाल, चावल, रोटी, तो लेट्स डिसकस्, सभी टाइप के ग्रीन्स क्योंकि ग्रीन्स में हाइक जवार, बाजरा, वीट, स्टार्ची, वेजिटेबल लाइक पतेटो, स्वीट, पतेटो, कौन, बीट रूट, हाई शुगरी किट मिल्क, टी, कॉफी इन सबको आपको अवाइट करना है, सो फ्रेंच, यह थी कुछ फूद आइटम्स जो आप अपने किटो डाइट प्लाइन करते से, मैं कंसेडर कल सकते हैं, हम इंडियन्स के थोड़ी चैलेंजिंग है किटो डाइट, बट ट्रस्ट मी, इट इस वे या टू मंथ के लिए ही करेंग, थैंक यू